हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं Achievementinall और इस चैनल का नाम Achievementinall इसीलिए है क्योंकि इस पर हर तरह के वीडियो आते हैं, यानी कि आपकी कल्पना के परे। सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए मैं क्या बना रही हूँ और आप लोग गेस कीजिएगा, गेस करके हमको कमेंट ज़रूर करिएगा कि मैं बना क्या रहूँ, रही हूँ। और जो भी चीज़ बना रही हूँ अगर ये सक्सेस हो जाता है तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो आप लोग इसको फटाफट गेस करिएगा और बनाइए, बताइएगा कि मैं आखिर बना क्या रही हूँ। मैं बालकनी में इसको बना रही हूँ और ये सीमेंट और बालू से बना रही हूँ। तो जब ये सक्सेस हो जाएगा जो मैं बना रही हूँ तो मैं सारा चीज़ रेशियो के साथ आपके साथ शेयर करूँगी एक स्पेशल वीडियो में। बहुत बड़ा मैंने हिम्मत किया है, बहुत अच्छी चीज़ को बनाने की शुरुआत की है। इसमें अगर सफलता मिल जाती है तो इस तरह की और भी कई चीज़ें मैं बनाऊँगी। तो अभी जो है दोपहर का समय है और ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ थोड़ा शॉर्ट में आप देख रहे हैं, फास्ट है लेकिन फिर भी शॉर्ट है, क्योंकि जब मैं डिटेल इस पर दिखाऊंगी फिर मैं आपको ये डिटेल में बताऊंगी। लेकिन अभी आ, मैंने फास्ट कर दिया है। दोपहर से मैं इस पर लगी हूँ। बाबू सोकर उठ गया है और अभी जो मेरी हाउस हेल्पर है वो नहीं आई है। मैं हर दिन एक बार सोचती हूँ कि अब उनके काम को स्टॉप करा दूँ, क्योंकि कुछ काम आ, महिलाओं को खुद से करने चाहिए। लेकिन फिर मुझे लगता है कि बाबू को भी पढ़ाना है। मैं अभी सोच रही हूँ, इस पर देखती हूँ क्या कुछ हो पाता है, क्योंकि आ, उनको रखने के बावजूद भी क्या होता है कि आपको उनके पीछे लगे रहना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि आपने छोड़ दिया और वो ईमानदारी से कर रही है। ईमानदारी नाम की कोई भी चीज़ें आजकल ख़त्म हो चुकी है। आजकल ईमानदारी नाम की कोई चीज़ें नहीं बची है। तो ज़रा सा मैं अगर इधर रहूँगी तो उधर का काम उधर हो जाएगा, तो बिल्कुल उनके साथ मुझे लगना पड़ता है। तो यहाँ पर ये काम जैसे, और चूँकि वो तीन चार बजे आती हैं तो मैं बारह बजे से ही इस काम में लग गई थी। बाबू को ग्यारह बजे सुलाया था, ज़्यादा देर आज वो सोया नहीं। तो मैं सोचती हूँ कि उनके आने के पहले मैं इन सारी चीज़ों को कंप्लीट कर दूँ, ताकि जब वो साफ़ करे तो पूरी तरह से साफ़ हो जाए। और बिल्कुल मैं, आप देख रहे हैं कि आ, इंची टेप भी है जिससे कि कपड़ा नापते हैं, पेन भी है, सारा चीज़ मेजरमेंट के साथ ये मैं बना रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने गेस कर लिया होगा। तो ये काम अब जल्दी से निपटा देती हूँ, ये मेरा लास्ट भी है। तो इसको यहाँ बालकनी में रखती हूँ और मोटर जब चलता है तो कभी-कभी मोटर खुला रह जाता है तो पूरा पानी गिर जाता है। तो ये भी एक डर है अगर अभी गीला सीमेंट है इस पर पानी गिर जाएगा तो ये भी मेरा किया कराया बर्बाद हो जाएगा। तो इसीलिए थोड़ा पीछे मैंने हटा दिया है। और एक टेंशन ये भी है कि मैंने मार्बल पर पेपर रख कर ये शुरू किया है, तो पता नहीं ये यहाँ से हटेगा या नहीं हटेगा। और यहाँ स्केल से मैं इसको बराबर कर रही हूँ।
और यहाँ पर आप देखेंगे इसका काम पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। तो नीचे से जो वो डाला जाता है अड़चन, जिससे कि वो गिरे नहीं, तो वो मैंने ये पोछा बकेट जो है उसको लगा दिया है। और अब अब मैं आ गई हूँ किचन। ये वहाँ पर दो तीन घंटे का समय लग गया था, दिखा तो दिया दो मिनट में, लेकिन समय तीन चार घंटे का लग गया था। किसी भी काम को आप करिए तो उसमें समय लगता है। और अब मैं आ गई हूँ चाय बनाने, और चाय के लिए कोई भी बर्तन नहीं था, सब सिंक में जमा था, तो मेरे पास उतनी हिम्मत नहीं थी कि बर्तन धोऊँ फिर मैं चाय बनाऊँ। तो जब आएँगी वो विभा तो फिर मैं दोबारा उनको चाय बना कर दे दूँगी। अभी फ़िलहाल मैं इस टिफ़िन में या कटोरे जो भी कहिए आप, उसमें मैं बना रही हूँ चाय। तो छोटा बर्तन है, बार बार चाय उफन के गिर जाता है। और लगे हाथ मैं क्या करूँगी, ये तो बैगन खरीद के ले आए थे, बैगन तो मैं अभी बनाऊँगी नहीं, चाहे वो फेंका जाए तो फेंका जाए, क्योंकि अभी बैगन वगैरह उनको दूँगी नहीं। तो शाम का मैंने दूध भी चढ़ा दिया है गर्म होने को। और आपने देखा होगा दो तीन कुकर मैं रखी हूँ इसी जल्दीबाजी में करने के लिए, ताकि अगर एक दो बर्तन फंसा भी हो तो तीसरे बर्तन में मैं काम कर लूँ। तो कुकर में मैं आलू बॉयल होने के लिए दे दूँगी, क्योंकि मैं चार पाँच बजे के आसपास उनको पूछ लेती हूँ रात में क्या खाना है। तो आज उन्होंने कह दिया आलू पराठा। अब मुझे डर भी लग रहा है आलू पराठा घी में डालकर बनाऊँगी, तो मैंने बीच का एक रास्ता निकाला कि कुछ प्लेन रोटियाँ भी बना लूँगी और आलू पराठा एक दो दूँगी और बाकी प्लेन रोटी दूध दूध के साथ वो खा लेंगे। तो यहाँ पर मेरा चाय भी हो गया है और अभी आलू मैं इस पर रख दूँगी, तब तक वो आ जाएँगी तो उनके साथ भी लगना ही पड़ेगा। आप किसी को रखिए या ना रखिए, काम तो आपको करना ही करना है, काम से आप भाग नहीं सकते हैं। वर्क इज़ वर्शिप, और काम करने में भारी भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने गैस को हाई कर दिया ताकि जल्दी आलू बॉयल हो जाए। और अब यहाँ पर वो आ चुकी हैं, तो जब तक वो झाड़ू वगैरह देंगी तब तक मैं सोफ़ा का सोफ़ा वोफ़ा ठीक कर लूँगी सारे चीज़ को। और ये विभा का बेटा है, तो इनके इसके साथ मेरा बेटा बहुत खुश रहता है, बहुत खेलता है। बाद में बोलेगा भी कि बिट्टू ये नहाता नहीं है, इसका कपड़ा स्मेल करता है, ये करता है, ये सब बोलेगा, लेकिन खेलेगा उसी के साथ, अपना सारा खिलौना देगा, गाड़ी देगा। और वो भी बहुत ज़्यादा खुश होता है, अपनी माँ को बोलता है कि मुझे वो उस बाबू के यहाँ लेके चलो। तो मैंने अभी दोनों को यहाँ से भगाया है, मुझे डर लग रहा था मेरा ट्राईपोड ना गिरा दे। तो ये अभी यहाँ पर झाड़ू दे रही हैं, जब तक मैं सारा सोफ़ा का कवर वगैरह ठीक करूँगी। ये टेबल पर पानी गिर गया था, तो ये सब इसके पहले मैंने रखा था। तो वो एक लड़की थी, उसको मैं पढ़ाती भी थी, क्योंकि मुझे मेरी अलग सोच है, मैं ये नहीं चाहती हूँ कि जो मेरे यहाँ काम करे तो वो यहीं तक सीमित हो जाए। मैं इनके बारे में बात मैंने इनको भी कहा है कि आपको मैं सिलाई सिखा कर भेजूँगी, अगर आप कंटिन्यू रह जाती हैं मेरे यहाँ तो फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाऊँगी, कोई पैसा नहीं लूँगी, बशर्ते कि आप मुझे हेल्प करते रहिएगा।
और अभी तो फ़िलहाल ये पैसे से रह रही हैं तो जैसे ये टेबल वगैरह पे पानी गिरा है तो ये नहीं पोछेंगी, ये मुझे करना होगा। इसके पहले जो सरिता आती थी तो वो सोफ़ा कवर ये सब कुछ ठीक ठाक कर देती थी। उस समय मेरा बाबू और भी छोटा था तो वो बहुत मदद करती थी, लेकिन ये वो सब नहीं करती है और समय से भी नहीं आती है, इसीलिए कभी कभी मुझे गुस्सा भी आता है, कभी लेट कभी पहले तो ये काम गुलामी वाला हो जाता है। आप अपने से करते हैं तो वो बेहतर है, मन में है कि ये काम मुझे निपटाना है, ये खुद मुझे करना है। और वैसे क्या होता है आपको इंतज़ार करना पड़ता है, उसके इंतज़ार में बर्तन रखे हुए हैं, झाड़ू बिना पड़े हुए हैं, और अब जब मैं ही सब कर लूँगी फिर वो क्या करेंगे, ये सब भी बातें होती है। और यहाँ पर अब ये बालकनी में सारा कूड़ा वगैरह उठा रही हैं, झाड़ू दे रही हैं। और अब मैं क्या कर रही हूँ, मैं सारा कपड़ा वगैरह इधर उधर जो भी है उसको समेट कर रख दूँगी। और ये आलू जो पहले अभी मैंने, आपने देखा मैंने बॉयल होने को दिया था, वो आलू हल्का मीठा था तो मैंने ढाई किलो अलग से आलू मंगाया है। तो यहाँ पर ये देखेंगे मैं टेबल वगैरह साफ़ कर रही हूँ। करना ही पड़ता है, पहले ही मैंने बता दिया, इसीलिए बेहतर मुझे यही लगता है कि अपना काम अपने से करो। ठीक है, ये मदद कर देती हैं, लेकिन आजकल तो देखते ही हैं सारा सुविधा है, पोछा करने वाला अलग बकेट होता है जिसमें परेशानी नहीं हो, समय थोड़ा सा लग जाता है। खिड़की वगैरह मैं खुद से साफ़ करती हूँ ताकि लगे हाथ साफ़ हो जाए। और ये देखिए, आप डायरेक्ट मैं आपको दिखा रही हूँ, ये ऑफिस से आ गए हैं, रात का समय है, लगभग सवा सात साढ़े सात हो रहा है। तो मैंने आलू का बना लिया है, जिसको आप लोग भरता भी कहते हैं, चोखा भी कहते हैं। इसमें प्याज वगैरह सब कुछ डाल दिया है, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, थोड़ा सा करी पत्ता भी डाला है। और बिना तेल वेल का बिल्कुल सिंपल मैं इसको फ्राई नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अभी थोड़ा सा तेल और घी से बच रही हूँ। और ये जो ग्रीन ऐसा देख रहे हैं आप, वो घी लगाने वाला तवा पे, ये भी मम्मी ही खरीदी थी। छोटा छोटा हर वीडियो में कुछ ना कुछ चीज़ निकल के सामने आ ही जाता है। तो मैं पहली बार इसको ट्राई करूँगी और देखती हूँ इसका क्या रिस्पॉन्स होता है। तो यहाँ पर मैं चोखा भर के बनाऊँगी पराठा। और पहले तो बाबू को ये खिलाते हैं, इनका एक उद्देश्य है, पहले दे दो बाबू को, मैं खिला दूँगा फिर मैं खाऊँगा। तो इसको मैं बना लेती हूँ। और आप लोग जो भी चैनल पे हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने कमेंट हम तक पहुंचाइए, हम आपके सभी कमेंट का जवाब देते हैं। और आप लोगों से बात करना, आप लोगों के साथ अपना काम शेयर करना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो छोटी छोटी चीज़ों को इस चम्मच के साथ, ये जो घी देने वाला है, इसके साथ कुछ इंसिडेंट हुआ था, क्या हुआ था मैं बताती हूँ, क्योंकि ये काम कंप्लीट करने के बाद मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, इसीलिए मैं बता रही हूँ। तो पहले तो मैंने इसको अच्छे से चेक किया कि क्या ये प्लास्टिक तो नहीं है, ये जल तो नहीं जाएगा, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली दिया था मुझे, क्योंकि इसका जो ये डंटी है ये शीशे का है, इसीलिए तो मैं बार बार चेक कर रही थी। लेकिन इसके साथ क्या हुआ था मैं भी बताती हूँ। इसको मैंने धो लिया है और जब मैं ये तवे पर दे रही थी तो मैं बार बार देख रही थी कहीं ये पिघल तो नहीं रहा है, प्लास्टिक है पिघल तो नहीं रहा है, लेकिन इस समय तक तो इसमें कुछ नहीं हुआ था।
लेकिन जब ये घी डालने के बाद मैंने वो घी के कंटेनर में इसको रखा तो ऐसे टेढ़ा होके रखा। मुझे लगता है क्या कि ये चूँकि मैंने गर्म तवे पर किया था और इसको इस तरह से रखा था तो जब दोबारा देखा तो वो टेढ़ा हो चुका था। तो अभी हल्का हल्का सीधा हो रहा है, मैं अगले वीडियो में आपको दिखाऊँगी। और कटपिट की आवाज़ हो रही है तो इग्नोर करिएगा, जिस तरह कि आप लोग जानते हैं बगल में काम चल रहा है इसीलिए। और यहाँ पर मेरा ये देखेंगे आलू पराठा तैयार हो गया है। ये मूली है, तो मूली थोड़ा सा स्वाद चेंज करता है और अचार है, और अचार खाने वाला यहाँ पर खड़ा है। ये मेरे हस्बैंड के लिए नहीं है, मेरे बाबू के लिए है। ये खा लेगा फिर वो और हम खाएंगे। तो चलिए डियर, मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में। बने रहिए इस चैनल के साथ, अपना ध्यान रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय।